आज के वीडियो में हम 475 के प्राइम फेक्टर्स निकालना सीखेंगे प्राइम फेक्टर्स निकालने से पहले आपको पता होना जरूरी है कि प्राइम नंबर्स क्या होते हैं वह नंबर जो 1 से डिवाइड हो और खुद अपने आप से डिवाइड हो पूरी तरह से उन्हें क्या कहते हैं प्राइम नंबर्स कहते हैं एक्जाम्पल के लिए 2, 3, 5, 7 and so on यह कुछ आपके प्राइम नंबर्स हुए ठीक है इसके बाद हमको इसमें फेक्टर्स निकाल लाना चाहिए अगर आप फेक्टर्स निकाल ले गए तो आपको प्राइम फेक्टर्स अपने पता चल जाते हैं तो मैंने 475 के फेक्टर्स निकाले सबसे पहले तो 5, 9, 45 और 5, 5, 25 ठीक है फिर यह 19 टाइम जाएगा 5 से 95 का तो फिर 19 में जा 19 हो गया ठीक है इसके बाद इसमें आपको जो भ इन प्राइम नंबर्स को फिर आपसे मल्टिप्लाई करा जाता है और मल्टिप्लाई कराने के बाद इसका रिजल्ट हमेशा वही होना चाहिए जिसके आपको प्राइम फेक्टर्स निकालने थे अगर रिजल्ट वही नहीं आया जिसके हमें प्राइम फेक्टर्स निकालने झाल झाल